नमस्कार दोस्तों, मैं ममता नेगी, आप देख रहे हैं Reports India. पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर ManmohanSingh ने Pakistan में स्थित करतारपुर साहिब जाने का न्योता स्वीकार कर लिया है। ManmohanSingh Kartarpur Corridor खुलने के बाद Pakistan जाने वाले पहले जत्थे में शामिल होंगे। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने गुरुवार को डॉक्टर ManmohanSingh से मुलाकात कर तीर्थयात्रियों के जत्थे में शामिल होने का न्योता दिया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया है। Pakistan सरकार के अतिथि के रूप में न्योता ठुकराने वाले पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर ManmohanSingh एक श्रद्धालु के रूप में करतारपुर साहिब दर्शन करने जाएंगे। ManmohanSingh 9 नवंबर से सिख तीर्थयात्रियों के लिए खोले जा रहे Kartarpur Corridor से गुरुद्वारे तक जाएंगे और मत्था टेककर तत्काल वापस आएंगे, जबकि इस कॉरिडोर के शुरू होने पर Pakistan में होने वाले उद्घाटन समारोह में वह शामिल नहीं होंगे। वहीं गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश वर्ष पर सुल्तानपुर लोधी में आयोजित समारोह के लिए कैप्टन ने पंजाब सरकार की ओर से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर उन्हें आमंत्रित किया है। कैप्टन का कहना है कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने उनका आमंत्रण स्वीकार कर लिया है। बीते सोमवार को Pakistan के विदेश मंत्री Shah Mahmood Qureshi ने ManmohanSingh को उद्घाटन के मौके पर बतौर अतिथि आमंत्रित किया था, जिस पर कांग्रेस और डॉक्टर सिंह के कार्यालय ने इनकार कर दिया था।
इसमें हमने फैसला किया है कि साबिक वज़ीर आज़म Bharat, former prime minister Manmohan Singh को हम दावत देना चाहते हैं कि वो इसमें तशरीफ़ लाएँ।
बीते साल नवंबर में इस कॉरिडोर की आधारशिला रखी गई थी। भारत और Pakistan ने इस कॉरिडोर पर अपने अपने क्षेत्र में निर्माण किया है। पंजाब के गुरदासपुर जिले में डेरा बाबा नानक और Pakistan के करतारपुर गुरुद्वारा साहिब को जोड़ने के लिए कॉरिडोर बनाया गया है। इसी गलियारे से दोनों ओर से तीर्थयात्री गुरुद्वारे तक जा सकेंगे। भारतीय तीर्थयात्री बिना वीजा इस गलियारे से गुरुद्वारा साहिब जा सकेंगे। इसके लिए उन्हें मात्र एक परमिट लेना होगा। करतारपुर साहिब वह जगह है जहां 1539 में गुरु नानक जी के निधन के बाद पवित्र गुरुद्वारा का निर्माण कराया गया था। यह Pakistan में रावी नदी के नजदीक स्थित है। यह भारत के पंजाब के गुरदासपुर जिले के डेरा बाबा नानक से 4 किलोमीटर दूर है। गुरु नानक ने अपने जीवन के अंतिम 18 साल इसी स्थान पर बिताए थे। अगस्त 1947 में विभाजन के बाद यह गुरुद्वारा Pakistan के हिस्से में चला गया था, लेकिन सिख धर्म और ऐतिहासिक महत्व के कारण इस गलियारे की मांग लंबे समय से की जा रही थी। भारत और Pakistan ने तीर्थ स्थलों के दौरे के लिए द्विपक्षीय प्रोटोकॉल पर 1974 में हस्ताक्षर किए थे। भारत के सिख तीर्थयात्री अब प्रतिष्ठित गुरुद्वारा दरबार साहिब का दौरा करने में सक्षम होंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Reports India की खबर।